नमस्कार, मैं हूं प्रिया राज, एस्ट्रो न्यूमरोलॉजिस्ट और टैरो कोच, और आप सबको मेरी तरफ से Raksha Bandhan की बहुत सारी बधाइयाँ। Raksha Bandhan एक ऐसा त्योहार है जो भाई बहन के प्यारे से रिश्ते को एक और इम्पोर्टेंस देता है, महत्व देता है, और आज का दिन स्पेशली भाई बहनों पे डेडिकेटेड है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि Raksha Bandhan क्यों मनाया जाता है, इसका क्या महत्व है? क्या ये हमने ऐसे ही त्योहार शुरू कर दिया है कि हमारी माइथोलॉजिकल बुक्स में भी इसका कुछ मेंशन है? तो सबसे पहले Raksha Bandhan मनाया जाएगा 19 अगस्त 2024, जो कि श्रवण मास की पूर्णिमा होती है। जब भी श्रवण मास की पूर्णिमा आएगी उसी दिन Raksha Bandhan मनाया जाता है। तो इस बार लेकिन Raksha Bandhan में आपने एक चीज़ का बहुत ध्यान रखना है कि उस दिन भद्रकाल पड़ रहा है। अब आप पूछेंगे भद्रकाल क्या होता है? राहु काल तो सुना है, लेकिन भद्रकाल भी एक ऐसा समय होता है जिस समय में हम कोई भी शुभ कार्य नहीं करते हैं। भद्रा कौन थी? भद्रा थी शनि की सिस्टर और सूर्यदेव की पुत्री। तो इनको एक वरदान मिला हुआ था कि ये किसी के भी शुभ समय को अशुभ बना सकती हैं। तो इसीलिए जब जब भद्रकाल पड़ता है उस समय में हम कोई भी शुभ कार्य नहीं करते, भले Raksha Bandhan हो या आप कोई शुभ काम की शुरुआत भी करना चाहते हैं या कहीं ट्रैवल करना चाहते हैं, तो भद्राकाल के समय में नहीं किया जाता। इस बार भद्राकाल पड़ रहा है 19 अगस्त को सुबह पाँच बज के बत्तीस मिनट से दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट तक। तो ऐसे फिर क्या शुभ समय राखी का क्या पड़ता है? एक बज के बत्तीस मिनट के बाद। वैसे अगर आप एग्जैक्ट टाइम मांगेंगे तो शुभ समय राखी बांधने का पड़ेगा एक बज के पैंतीस मिनट से रात को नौ।